Doubtnut पर होगा अब आपके सारे फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स डाउट्स का सफाया। बस अपने फोन से क्वेश्चन की फोटो खींचो, क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। डाउनलोड कीजिए Doubtnut ऐप अभी या फिर व्हाट्सएप कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।
हेलो स्टूडेंट्स, इस क्वेश्चन में हमें गिवन है a simple pendulum is suspended from the ceiling of a car taking a turn of radius 10 metre at speed of 36 kilometre per hour. ठीक है, find the angle made by the string if the pendulum with the vertical if angle does not change during the turn. Take g as 10 metre per second square. तो देखो क्वेश्चन में हो क्या रहा है, एक कार है वो क्या कर रही है, टर्न कर रही है। ठीक है, सपोज कोई रोड ऐसी है, ठीक है, इस तरह की रोड है, इस पे कोई कार जा रही है इस तरह से, ठीक है, टर्न कर रही है। तो ऑब्वियसली अगर कार में कोई pendulum होगा, ठीक है, तो अगर वो इनिशियली ऐसे इस कंडीशन में होता तो उस पर इस साइड में फोर्स लगता और इस साइड की तरफ क्या हो जाता, मूव हो जाता, टिल्ट हो जाता थीटा डिग्री पे। लेकिन अब अपन को बोला गया है कि ये ऑलरेडी इसी कंडीशन में है, ठीक है, जब ये कार टर्न लेती है तो भी मूव नहीं होता है एक तरह से, ठीक है। तो अपन को ये एंगल फाइंड करना है कि ये यहाँ पे किस एंगल पे है कि ये टर्न के टाइम पे भी मूव नहीं होता। तो इसका मतलब ये एंगल वाली जो पोजीशन है ये बिल्कुल एकदम परमानेंट इक्विलिब्रियम में है, ताकि वहाँ पे जब टर्न के टाइम पे जो, अ, फोर्सेस होंगे वो भी इसको अफेक्ट नहीं कर पाए, ठीक है। तो यहाँ पे कितने फोर्सेस लग रहे होंगे, देखो यहाँ की साइड लग रहा होगा इसमें एम ओमेगा स्क्वायर आर इसके रोटेशन की वजह से, नीचे लग रहा होगा डेफिनेटली एम जी, और अगर इसकी स्ट्रिंग में टेंशन टी आएगी तो यहाँ पे टेंशन लग रहा होगा टी। ओके, अब इसको क्या करते हैं, फोर्सेस को बैलेंस कर देते हैं। ये एंगल थीटा, तो भाई ये एंगल भी बिल्कुल थीटा, तो ये हो गया T cos theta and this component of tension will be T sine theta. अब बिल्कुल इक्विलिब्रियम में हिलता ही नहीं है ये तो, ठीक है, जब ये जैसे, अ, कार टर्न ले रही है तब भी इसकी पोजीशन पे कोई फर्क नहीं पड़ा। इसका मतलब यहाँ पे क्या है, सारे फोर्सेस बैलेंस्ड है एकदम। तो T sine theta will be equals to M omega square R and T cos theta will be equals to M G. अब इनको डिवाइड कर देते हैं, इक्वेशन 1 बोल देता हूँ, इसको इक्वेशन 2 बोल देता हूँ। ऑन डिवाइडिंग वी गेट, क्या मिलेगा हमें, यहाँ से मिलेगा टेन थीटा और यहाँ से मिलेगा क्या, omega square R upon G, ठीक है। तो टेन थीटा की वैल्यू मिल जाएगी हमें omega square R upon G. अब ओमेगा क्या है, देखो क्वेश्चन में गिवन है ऐसा कुछ, बिल्कुल नहीं गिवन है, तो हम इसको एम, अ, ओमेगा को रिप्लेस कर सकते हैं, ओमेगा इज इक्वल्स टू होता है वी बाई आर, ठीक है। तो ओमेगा को वी बाई आर से रिप्लेस करेंगे तो यहाँ पे आ जाएगा V square by R G, ठीक है। अब v की वैल्यू मुझे गिवन है 36 किलोमीटर पर आवर। अब इसको मीटर पर सेकंड में चेंज करना है तो फाइव बाई एटीन से मल्टीप्लाई करूंगा, ये 2 टाइम्स कैंसिल हो गया, तो v की वैल्यू क्या आ गई, 10 मीटर पर सेकेंड। V की वैल्यू रखूंगा यहाँ पे 10 मीटर पर सेकेंड, तो ये बनेगा 10 का स्क्वायर डिवाइडेड बाय रेडियस कितनी गिवन है, किस रेडियस में जा रही है, 10 मीटर में, और g की वैल्यू भी आपको 10 माननी है, तो ये हो गया 10 मीटर में, और g की वैल्यू भी कितनी माननी है, 10 माननी है, ठीक है। तो ये अगेन 10 आ गया, तो आपके पास आ गया हंड्रेड बाई हंड्रेड, ठीक है, तो आ गया 1। तो टेन थीटा is equals to one आ रहा है, इसका मतलब क्या है, थीटा की वैल्यू क्या हो जाएगी, टेन इनवर्स वन, ठीक है, और टेन इनवर्स वन की वैल्यू होती है 45 डिग्री। तो 45 डिग्री पे अगर आप रखोगे उसको, ठीक है, pendulum को, तो कार अगर टर्न लेगी 36 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से तो भी उसकी पोजीशन में कोई चेंज नहीं आएगा।